शर्म आने चाहिए शर्म और आपको वोट नहीं अब इस देश से चले जाना चाहिए कि आप अपनी मर्जी से अगर इस्तिफ़ा देंगे पूरे देश के लिए एक इंटरनेशनल प्रनौती बनेगे। कब्रिश्तान बना दिया है। बाजपा प्रचार करेगी तो करोना नहीं है। बाजपा रेली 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 कर पब्लिक ओपी ने दिखा रहे हैं कि पशिम मंगाल के अंदर इस बार किसकी सरकार बन रहे हैं इसी वी जो है पुरे देश के अंदर जो है कोरोना वाइरस फैला हुआ है आपको बता दे कि देश के परधान मंतरी मोदी आये थे रात को उन्होंने अपने मन की बात करी लेकिन जो देश की जनता एक आस लगाए बैठे हुए थी कि शायद परधान मंतरी कुछ एनॉसमेंट करेंगे जिससे कि यहां की आवाम को राहत मिले लेकिन ऐसा कुछ भी सुनने को नहीं मिला सिर्फ लफवाजी सुनने को मिली है मेरे साथ यहां पर मुहिश शर्मा है बाचित करने के लिए इनसे हम जूरेंगा और जानने की कोश्च करेंगे देश के परधान मंतरी जिस तरीके से रात को मन की बात कर रहे थे ऐसा कुछ भी उन्होंने एनॉसमेंट नहीं किया जिससे कि यहां की जनता को यहां की आवाम को कुछ उसमें भलाई नजर आए देखे देश की जनता अब इनके मन की बात का कॉंसेप्ट आप खतम करिये ना और मन की बात को छोड़कर अगर आपने परचार पर बंद किया होता परचार पर बेन लगाया होता और देश की राजधानी से लेकर तमाम जगें उपर अगर आपने वहां परचार के बजाए बंगाल में परचार के बजाए आपके स्वास्त मंतरी ने वहां पर ध्यान दिया होता तो आज देश इस तिस्तिते नहीं गुजर रहा होता आप क्या समझ रहे हैं आपके इस पांच रुपे वाले मास्क से पुरे देश का आप करोना ठीक कर देंगे आपके मुपर देखा है किसी नए मास्क जब आप मन की बात करने आते हैं जब आप महाँ पर निकलते हैं प्रचार करने के लिए प्रचार में आपके मुपर ये 5 रुपे का मास्क नहीं दिखता है और आप एक बात बताईए देश की गरीब जनता का आप 1000 रुपे से लेकर 500 रुपे से लेकर दो हजार रुपे का विदाउट मास का चलान काट रहे हैं लेकिन जो देश की सरकार अस्पताल में बैड मुहिया नहीं करा पारी उनका कितने का चलान कटेगा जरा ये बताईए ना सरकार कभी तो चलान कटना चाहिए जब देश की गरीब जंता का कट रहे और आप एक बात बताईए ये वो लोग हैं जो हमें कश्मीर में पिलोट दिला रहे थे और आज इनकी आवकात अस्पताल में बैट दिलाने की नहीं है जो कश्मीर में पिलोट दिलाने की बात किया करते थे और जो कहते हैं सतर साल शुक्र है 70 साल में जो अस्पताल बने वो अस्पताल बन गए और उनमें इलाज चल रहा है वरना इलाज आपके तो बनाए सोचाले में चल रहा होता क्योंकि आपने अस्पताल बनाए नहीं है आपने तो सिर्फ सोचाले बनाए है तो क्या इलाज सोचालने में कराएंगे जनाब आपने पुरा देश बेग दिया अब सबसे ज़्यादा भीड़ तो समशान घाट और कबरिस्तान के बाहर लगी हुई है तो क्या समशान घाट और कबरिस्तान भी अंबानी और अडानी के हवाले कर दीजिए न उससे भी कुछ पैसा आजाएगा और क्या चाहिए आपको आपने मन की बात करकर जन की बात को आप भूल गए आप वहां प्रचार कर रहे हैं तब आपको मन की बात याद नहीं आती आप रोना धोना शुरू कर देंगे दो दिन बात फिरा कर इससे देश का कुछ नहीं होने वाला है इतनी बड़ी महामारी देश में फैल रही है लेकिन अब तक पुरधान मंतरी मोदी जी ने अगर इससे पहले वेस्ट बेंगॉल के अंदर चुनाब प्रकरिया को रोक दिया होता देश में प्रचार को बंद कर दिया होता तो देश आज इतनी बड़ी इस्तिती से नहीं जूज रहा होता राहुल गान्दी ने चुनावी रेली को रद कर दी कोविड-19 के वेसे लेकिन भाजपा की तरफ से इसा कुछ देखने को नहीं मिला देखें ये प्रधान मंतरी कम और प्रचार मंतरी जादा है इसे घूमने का इतना शौक है कि बंगाल छोड़के बंगला देश तक भी घूमी आए इंटरनेशनल फ्लाइट क्या बंद हुई इनके पैर में तो तलबली उटने लगी विदेश घूमने की विदेश नहीं जा पाए तो बंगला देश ही पहुँच गए जनाब प्रधान मंतरी मोदी जी ने अगर बंगाल में चुनाप प्रचार नहीं किया होता अगर मद्धे परदेश में शिवराज सिंग चोहान को मुख्य मंतरी नहीं बनाया होता अगर डॉनल्ड टरम्प के लिए कारेकरम नहीं कराया होता तो आज ये देश करोना जैसी महमारी से नहीं जूज रहा होता आज देश के अंदर ये पांच रुपेला मास्क लॉंच करा आपने आपने वैक्सीन लॉंच करी उसके बावजूद उसके बावजूद पहले से ज़्यादा संख्या में लोग आज ग्रस्ट होते जा रहे हैं लोगों क्यों बिमार होते जा रहे हैं सम्शान घाट कबरिस्तान पर बहुत लंबी लाइन लगती जा रही है अस्पताल में बैड की कमी हो रही है इंजेक्षन को लेकर black कालो बारी चल रहा है election को black में बेका जा रहा है और जिस injection की कीमत 5,000 रुपे है उस injection की कीमत 50,000 रुपे तक हो रही है और गरीब आदमी injection भी नहीं ले पा रहा है तो क्या आज ये देश के लिए कितना बुरा समय है यही अच्छे दिन थे क्या मोदी जी अगर ऐसे ही अच्छे दिन दिखाने थे तो भईया माफ कर दीजी आपका अच्छा दिन हमें नहीं नहीं चाहिए ऐसा प्रधान मंतरी मोदी और भाजपा के नेताओं के पास क्या है कि इनकी रेली के अंदर करोना दस्तक नहीं देता है ये पूरा देश जानना चाहता है हमने कश्मीर से कन्या कुमारी तक की यात्रा तैकरी हमें करोना नहीं हुआ पूरा देश जानना चाहता है कि प्रधान मंतरी मोदी और भाजपा की यैंग के पास आकिर कौन सी ऐसी मुगली घुटी है जिसको पीने के बाद भाजपा और उनके तमाम भाजपा के भारत जलाओ पार्टी के नेताओं के पास भाजपा के गावारों के पास कौन सी ऐसी जिसको पीने के बाद देश में करोना क्या चाते है कि क्या करोना वाइरस है नहीं ऐसा मैंने कब कहा ऐसा मैंने का मतलब ये है कि करोना क्या गरीब आदमी को लगता है मिडल क्लास फैमिली को लगता है बाचपा प्रचार करेगी तो करोना नहीं है बाद पर रेली करेगी तो करोना नहीं है प्रधान मंतरी मोधी बंगाल में रेली कर लें तो करोना नहीं है ग्रह मंतरी अमिट्शा करें तो करोना नहीं है दो मुआ साप कोबरा में तुन चकरवर्ती करें तो करोना नहीं है लेकिन अगर जहां किसान बैठ जाए तो करोना दस्तक दे देता है कोई प्रोटेस्ट करने के लिए बैठ जाए तो करोना दस्तक दे देता है क्या है ये सब चीज बताइए ना पूरा केशा ना चाहिए बिलकुल कह रहे हैं और सीना चोड़ा करके नहीं इनका 56 इंच का सीना है आपको शरम आनी चाहिए भीड तो आज लगी पड़ी है समशान घाट और कब्रिस्तान के बहार और ऐसी ब्लैक मनी और वहां कारोबारी चल रही है कि जिस आदमी के पास अगर 5000 रुपे दफनाने के नाम पर लिये जा रहे हैं कब्रिस्तान के अंदर 5000 रुपे मतलब अगर गरीब आदमी की जेम में 5000 रुपे भी ना हो तो विचारा दफना भी नहीं सकता क्योंकि वहां क्या करा जा रहा है वहां पर भी पैसा कमाया जा रहा है क्योंकि भाजपा के नेता सिर्फ समशान और पॉपुलेशन कंट्रोल माइंड कंट्रोल आज के समय में इस देश की मीडिया कर रही है मनी कंट्रोल आज के टाइम में बिजनसमें कर रहे हैं और पॉपुलेशन कंट्रोल कर रही है इस देश की महमारियां जिनके ऊपर आज आप देख लीजिए किस तरीके की अस्प कि वहाँ पर मतलब कोई अपने प्रिजन को लेके जा रहे तो उसका पता ही नहीं चलना वो कहा जा तो इनके उपर कारवाई करी जानी चाहिए ना लोग वहाँ पर रो रहे हैं कि मेरे पिताजी को दस दिन एडमिट कराई हुए हो गए मेरे पिताजी की बॉडी नहीं मीरी मेरे पिताजी कल तक रात तक ठीक थे सुबह उन्हें करोना पॉजिटिव बता दिया और दुपहर में उनकी डेथ हो जाती है क्या चल रहा है ये देश के अंदर इसको लेकर एजुकेशन डिपार्टमेंट को लेकर आप ये देखे ना हैल्थ डिपार्टमेंट को लेकर और सबसे बड़ी बाद डबलू एचे हो हो ये तमाम विश्व की सबसे बड़ी बड़ी तमाम एजेंसियों को लेकर कुछ पूरे देश को सर्याम सम्शान घाट कबरिस्तान बना दिया है आज देश की जनता त्रस्त है क्या ये पांच रुपे आले मास्क से करोना रुकेगा अगर रुकेगा तो प्रधान मंतरी मोदी रेली में क्यों नहीं लगाते दीजी आप इस सवाल का जवाब मुझे पूरा देश जानना चाहता है और आप एक बात बते प्रधान मंतरी मोदी ने पी-पी किट पहन कर दिया क्या भाशन लगाया मास्क हाथ में हाथ को सनिटाइज किया अभी बंगाल का चुनाव होते ही ये रोना धोना शुरू कर देंगे कि हमें इससे दुख है करोना फैल रहा है रोका जाएगा अब पिटवाईए न थाली जनाब अब जलवाईए मुंबती अब जलवाईए आप तमाम तरीके के ढोल पिटवाईए ताशे पिटवाईए बम फुटवाईए चलवाईए क्यों नहीं है पिटवाईए न थाली देश की गरीब जनता के बच्चों के घर के चिराद छिन गए और आपको थाली के नाम पर ताली के नाम पर सिर्फ मजाक शूचता है यहां परधान मंतरी अपनी जिम्मेदारी को نہیں निभा पारे सही से तो द्योग पतियों की बिजनस्मैन की और हम बीजेपी के विरोध में बोलते हैं तो हमारी भी जीवन का पता नहीं कि कब हमें मरवा दिया जाए स्रीट कॉल्स आती है तमाम तरीके की कानून कारवाई की जाती है ये पता नहीं की कम मरवा दिया जाए जो बीजेपी का विरोध करेगा चाहें वो हिंदू हो मुस्लिम हो, सिखो या हिसाई हो उसको ये लोग कहां गायब कर देते हैं पता ही नहीं चलता अच्छा परदान मंतरी मोदी ने कहा कि पूरा देश जो है क्या नाम है COVID-19 से लड़ रहा है अभी पक्षवाले कह रहे है कि पूरा देश तो करोना वायरस से लड़ रहा है लेकिन मोदी जी ममतब अनर्जी से लड़ रहे है पूरा देश निश्यत तोर पर पूरा देश आज पूरा देश ने विश्व करोना जैसी महमारी से लड़ रहा है और ये अकेले महिला से लड़ने पे तुले हुए है उसको हराने के लिए कि बस मुझे मुझे मुख्यमंतरी की कुरसी मिल जाए साम दाम दंड भेद बंगाल छोड़कर इनका दिल्ली बैठे किसान जो बॉर्डर पर बैठे वहां उनसे मिलने का मनी नहीं करता लेकिन आप देखिए बंगाल से जाने का इनका मनी नहीं कर रहा है बंगाल में तो इन्हें बस पुरसी चाहिए और आप देखिएगा शायद क्या पता ऐसा भी हो कि बंगाल में चुनाफ खतम होते ही लॉकडाउन लगे भारत के अंदर ये भी हो सकता है कोई जादा बड़ी बात नहीं है अभी राजधानी में लॉकडाउन लगते हुए आपने देखा है देख के अंदर महरास में लॉकडाउन लगते हुए देखा है तो अगर पूरे देख में लॉकडाउन लगे तो जादा बड़ी बात नहीं है पाधान मंतरी मोदी ने युवाओं को एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दे दिया उन्होंने कहा कि कमेटी बनाईए और कुरोना का अनुशाशन का पालन करवाई कमेटी बनाईए और मैं प्रचार करता रहू है उस कमेटी को मुझे मेंबर बना दीजी और 100-500-000 आदमी जाए इखटे हो जाए वहीं कमेटी की मजमा लगा दीजी जाए वहीं आके मैं भाशन दे दूँगा, यही कहना चाहते हैं न, यह भाशन जीवी ने पूरे देश का भटा बिठा दिया, अगर आपने शिवरा सिंग चोहान को मुख्य मंतरी नहीं बनवाया होता, आपने मध्य परदेश में चुनाव नहीं कराया होता, तो आज पूरा देश इस महामारी से नहीं जूच रहा है, अगरेट लेवर से यह कहा है कि जो जहां है वो ही रुकें, उनको खाने के लिए पैसा कौन देगा, आज देश के अंदर लॉकडाउन कौन लगा रहा है, आप बताएए न, जिनके पास एक एक साल का राशन है, वो देश में है कि जो देश की जनता को रोटी दिला सके, यह मजदूर जो खड़ा है, इसको रोटी दिला सकते हैं, आप दिखाईए एक बार, दिखाईए न, यह मिडल सास पैमली का मजदूर जो यह खड़ा है, है आपकी अवकाद, इसको रोटी दिलाने की, दो टाइम की रोटी आप मुहिया करा सकते हैं आपके नेताओं ने पीपी किट के नाम पे घोटाला किया इस पांच उर्पेले मास्क के नाम पे घोटाला किया आपकी अवकाद देश के मजदूरों को 200 रुपे का ट्रेन का टिकट देने की नहीं है और आप देश की जनता की मांग पूरी करने की बात करते हैं आपको शर्म आनी चाहिए शर्म और आपको वोट नहीं अब इस देश से चले जाना चाहिए ये आपके लिए बहतर होगा कि आप अपनी मर्जी से अगर इस्तिफ़ा देंगे तो पूरे देश के लिए अच्छा होगा क्योंकि ये पूरे देश के लिए एक इंटरनेशनल पनौती बनते है मैं आपसे पूछना चाहरा हूँ कि इनके पास ऐसा क्या है क्या है इनों के जो पौने दो आख वाला वो जो काना है उसके पास कौन सी जड़ी बूटी थी जो इनों को दे दी इनने बताएए ना हमार को क्यों नहीं मिल रहा है वो चूरन वो चूरन जो ये इनके नेता वो चूरन ले रहे हैं वो चूरन हमें भी दो किस की बात कर रहे हैं वो चूरन जिसको खाकर इनको करोना नहीं होता और देश की जनता को हो जाता है डिकेट ने भी का कि हमने हाकीमी से बात करी है हाकीम से मैंने बात करी है कि जिस दिन किसान हट जाएंगे उस दिन करोना वाइरस खतम हो जाएगा तो भाईया करोना रुकेगा कैसे करोना क्या कहता है करोना ऐसे बोर्ट दिखा दो न करोना को आप कि मैं चुनाब प्रचार करने जा रहा हूँ तो करोना कई किलोमेटर दूर बाग जाएगा समझे रहें बस आप इतना कह दो कि मैं चुनाब परचार में निकल लगा, आप उसको मास्क दिखाएंगे, नहीं डरेगा, सैनिटाइजर दिखाएंगे, नहीं डरेगा, लेकिन आप जैसी उसे बोलेंगे, मैं चुनाब परचार करने जा रहा हूँ, वहीं करोना डर के मारे अपने घर में छुप जाएगा, बहुत जगहें जो रात में करफ्यू लगा जाता है, तो मतलब रात में क्या होता है, कि करोना घूमने के लिए निकलता है, रात में ऐसा है, देखिए, मॉर्निंग में तो दुनिया वाक पे निकलती है, लेकिन ये करोना है, ये नाइट वाक पे निकलता है, और नाइट व इस तो प्रधान मंत्रिया नहीं लगता है रात में लगता है